गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हमेशा की तरह अपन पढ़ेंगे गणित कक्षा आठ के लिए पाठ्य पुस्तक। तो पिछले वीडियो में हमने यहाँ तक किया था, दो prashnawali 2.6 के क्वेश्चन नंबर चार तक अपन ने किया था। पिछले वीडियो में अपन ने क्या किया था, उदाहरण अठारह किया था, उदाहरण उन्नीस किया था और दो पॉइंट छः के चार प्रश्न कर लिए थे। एक बार देख लेते हैं। उदाहरण अठारह से शुरू किया था I think, तो उदाहरण अठारह किया था, उदाहरण उन्नीस और prashnawali 2.6 स्टार्ट कर दी थी। First question, second question, third question, fourth question. अब क्या करेंगे, फिफ्थ क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। आज अपने पास काम कम ही है, ओनली फिफ्थ सिक्स सेवन्थ, तीन क्वेश्चन करने हैं अपन को, ठीक है, तीन क्वेश्चन ही करने हैं। फिर नेक्स्ट चैप्टर अपन अगली वीडियो से स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो में अपन को ये चैप्टर फिनिश करना है, तो फिफ्थ क्वेश्चन करेंगे अपन। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है देख लो। अब ये वाली प्रश्नावली अपन को पता है वज्र गुणन पे डिपेंड है, तो वज्र गुणन होता है इसमें कि दोनों तरफ अगर अंश और हर में हो, मतलब परिमेय संख्या हो, परिमेय संख्या की परिभाषा पढ़ी होगी भाई, कोई भी चीज x बटा वाई के रूप में लिखी जाती है तो उसको क्या बोलते हैं अपन, परिमेय संख्या बोलते हैं। तो ये अपन को दिख रही है कि इसको भी x बटा वाई के रूप में लिखा है, मतलब अंश है इसका भी, इसका भी हर है, इसका भी अंश है, इसका भी हर है। तो किसी एक साइड में भी अगर परिमेय संख्या दिख रही है ना अपन को, तो बस उसमें वज्र गुणन लगा दो। या फिर ऐसा कर सकते हैं कि दोनों साइड में दिख रही हो तो वज्र गुणन ज्यादा सुटेबल रहता है, क्योंकि अगर अपन को एक साइड में ही परिमेय संख्या दिख रही है और एक साइड में पूर्ण संख्या दिख रही है तो उसमें क्या करते हैं, इस नीचे वाले का पक्षांतरण कर देते हैं, तो ये भाग में है तो ये गुणा में चला जाता है, तो और सिंपल हो जाता है। पर अगर ऐसा हो कि अपने पास दोनों जगह, मतलब बराबर के दोनों साइड में अंश बटा हर वाला फॉर्मेट और परिमेय संख्याएं हो, तो अपन क्या करते हैं, वज्र गुणन का फॉर्मेट अपनाते हैं। तो वज्र गुणन में क्या करेंगे, दो पहले तो टेढ़े से <laughs> तीर के निशान लगा देंगे। अब ये जो इधर से इधर जा रहा है, इधर से इधर जा रहा है, ये दोनों दोस्त हैं, ठीक है, ये दोनों दोस्त है और ये दोनों दोस्त हैं, लगा दिए तीर के निशान तो, तो ये दोस्त इसको लेके जाएगा, तीन सेवन वाई प्लस चार, ये बराबर तो इधर ही रहेगा, ये जो पुलिया दिख रहा है दोनों के बीच में तो इधर ही रहेगा बराबर का निशान, और ये वाला दोस्त इस वाले दोस्त को लेके जाएगा, माइनस चार वाई प्लस दो। अब तो कर देंगे, अब इसको पहले इससे गुणा करेंगे, सात सात इक्कीस वाई प्लस फिर इसको इससे करेंगे, चार तिया बारह बराबर, ये भी कोष्टक खुलेगा तो माइनस चार पहले वाई से होगा, फिर माइनस चार दो से होगा, तो माइनस चार वाई से माइनस चार वाई और माइनस चार दो से आठ प्लस माइनस माइनस। अब तो हो गया है, अब तो कुछ बचा ही नहीं, <laughs> अब तो आंखें बंद करके अपन इस प्रश्न को कर सकते हैं। इक्कीस वाई माइनस चार वाई को बाएं पक्ष में पक्षांतरण करने पर तो माइनस चार वाई है तो प्लस का चार वाई हो जाएगा, इधर आएगा तो प्लस बारह बराबर माइनस आठ बचा हुआ है। इक्कीस वाई प्लस चार वाई, इक्कीस और चार पच्चीस वाई का वाई प्लस बारह बराबर माइनस आठ, और फिर बारह को दाएं पक्ष में भेज देते हैं क्योंकि ये वाई का दोस्त नहीं है, ये तो वाई है ही नहीं इसके पास, तो वाई इसको कहेगा नहीं नहीं मैं नहीं रखूंगा तेरे को, तो ये इधर चला जाएगा, वाई नहीं रखेगा तो कहीं तो जाएगा ये बेचारा। प्लस बारह इधर जाएगा तो माइनस बारह, प्लस का है, इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, सबको समझ में आ रहे हैं। अब ये दोनों सेम सेम दोस्त, ये हो जाएँगे बारह आठ बीस, क्योंकि माइनस माइनस होता है प्लस बारह आठ हो गए बीस, ये माइनस के हैं, बड़ी संख्या माइनस की, छोटी संख्या माइनस की, माइनस लगा देंगे मतलब छोटी संख्या तो देखते नहीं, बड़ी संख्या ही देखते हैं तो माइनस की है, बड़ी संख्या माइनस लगा दिया, प्लस क्यों किया, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो गया। पच्चीस वाई बराबर माइनस बीस आ रहा है, पच्चीस वाई बराबर माइनस बीस, अब इस पच्चीस को भेज देंगे इधर, अब वाई इसको कहने लग जाएगा कि तू जाओ उधर, तू मेरे साथ नहीं है, तू उसके साथ है, माइनस बीस, और ये गुणा में था, इसको दाएँ पक्ष में पक्षांतरण किया तो ये बटावा में चला गया, पच्चीस भाग में चला गया, वाई बराबर। अब अपन को पता है कि कोई भी परिमेय संख्या होती है उसको अपन सरल रूप में लिख सकते हैं। मतलब सरल रूप में कैसे, जैसे अपन है ना, कोई भी परिमेय संख्या होती है तो मैथ का क्या नियम होता है कि किसी सबको समानता का अधिकार होता है। पहली बात तो ऊपर कुछ देंगे नीचे भी देना पड़ेगा, ऊपर से कुछ लेंगे नीचे से भी लेना, मतलब कोई परिमेय संख्या हो तो अंश में से अंश को कुछ देंगे तो हर बोलेगा मुझे भी दो, मुझे क्यों नहीं दिया, उसको भी देना पड़ेगा। अंश में से कुछ निकालेंगे तो हर बोलेगा मुझमें से भी कुछ वो ही निकालो, सबको समानता का अधिकार है। तो अपन इसको इन दोनों को किससे मतलब मल्टीप्लाई डिवाइड कर, मल्टीप्लाई करने का तो मतलब नहीं और बड़ी बन जाएगी, अपन को तो छोटी करनी है, जितनी चीज छोटी हो उतनी बढ़िया, छोटी करनी है तो माइनस बीस बटा पच्चीस, पांच का भाग दोनों में जाएगा, पांच का भाग दोनों में जाएगा, तो अंश और हर को पांच से भाग देने पर, अंश और हर को पांच से भाग देने पर y बराबर माइनस बीस भाग पांच, पांच चौके बीस, माइनस का पचम पच्चीस, तो आंसर आ गया y बराबर माइनस चार बटा पांच। अब एक बात ध्यान रखना सब बच्चे कि ये जो भाग का चिन्ह है ना, ये दोनों साइड लगेगा, मतलब ऐसा नहीं है कि अपन ने अंश में तो गुणा कर दिया, अंश में तो भाग कर दिया, हर बेचारा बैठा है उसको कुछ किया नहीं। अगर मिलेगा तो अंश को भी मिलेगा, हर को भी मिलेगा, भाग होगा तो अंश में भी होगा, हर में भी होगा। मैथ का एक ही रूल है, सबको समानता का अधिकार है। जैसे बराबर का चिन्ह भी होता है ना अपना, तो अपन लिखते हैं ना कि तीन से गुणा कर, दोनों पक्षों को तीन से गुणा करने पर, तो पक्षों को दोनों को करना पड़ेगा, एक पक्ष को कुछ नहीं दे सकते, मिलेगा तो दोनों पक्षों को मिलेगा। ठीक है, तो ये y बराबर माइनस चार बटा पांच अपना यहाँ आ गया है। छठा क्वेश्चन उतारते हैं। छठा प्रश्न लिखते हैं, प्रश्न, क्योंकि अपने पास आज काम बहुत कम है, अब छठा सातवां प्रश्न ही करना है अपन को, तो छठा प्रश्न लिखते हैं आराम से सब साथ में। हरी और हैरी, हरी और देखो आज काम कम है तो सबको सुंदर राइटिंग में लिखना है, ठीक है, मैं भी सुंदर राइटिंग में लिख रही हूँ कि वर्तमान आयु, ये वर्तमान आयु वाले अपन ने इतने सारे प्रश्न कर लिए हैं, अब तो सबको समझ में आ जाना चाहिए वर्तमान आयु का क्या फॉर्मेट होता है। ठीक है, बहुत सारे प्रश्न कर लिए वर्तमान आयु के। पांच अनुपात सात है, अनुपात का मतलब क्या, बटावा में पांच बटा सात। अब से चार वर्ष बाद उनकी आयु, ये बुक में क्वेश्चन लिखा हुआ है और कुछ नहीं है ज्यादा, बुक से क्वेश्चन उतार रही हूँ। अब से चार वर्ष बाद एक उनकी आयु का अनुपात, उनकी आयु का अनुपात तीन अनुपात चार हो जाएगा, मतलब तीन बटा चार हो जाएगा। उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए, उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। ऐसे तो अपन ने पता नहीं कितने ही प्रश्न कर लिए, थक गए अब तो ऐसे एक ही एक टाइप के प्रश्न करते करते। ये आंसर लिखेंगे अपन, क्वेश्चन उतार ही दिया है, पढ़ ही दिया है। हरी और हैरी की वर्तमान आयु पांच अनुपात सात है, तो हरी की आयु को क्या मान लेते हैं? अब मैंने कहा था अनुपात वाले प्रश्न में क्या करते हैं, अनुपात वाले प्रश्न में क्या करते हैं, पहले तो अपने पास कैसे क्वेश्चन आ रहे थे इसमें वर्तमान आयु में कि उसकी आयु उसकी आयु की दुगुनी है, तिगुनी है, चार गुनी है। अब क्या आ रहे थे कि पांच अनुपात सात है, तो मैंने क्या बताया था अनुपात का क्या मतलब होता है कि एक संख्या इधर मल्टीप्लाई होगी तो उधर भी मल्टीप्लाई होगी, जैसे गुणा, जैसे पांच अनुपात सात मतलब ये एक ही फॉर्मेट में चलेंगे, जैसे पांच दस बनेगा तो सात चौदह बन, पांच दूनी दस बनेगा सात दूनी चौदह बन जाएगा, पांच पांच तिया पंद्रह बनेगा तो सात सात तिया इक्कीस बन जाएगा। सेम संख्या से इंटू होंगे, तो अपन को सेम संख्या पता नहीं है इसलिए अपन को अनुपात दिया हुआ है। हो सकता है कि पांच अनुपात सात जो हो, मतलब पांच अनुपात सात, पांच तो पांच से इंटू हुआ पच्चीस हो और सात पांच से इंटू पैंतीस हो, जो वर्तमान आयु है वो हो, पर अपन को पता नहीं है कि वो किससे इंटू हुआ हुआ, तो उसको अपन एक्स मानेंगे। तो हरी की वर्तमान आयु क्या हो जाएगी, देखो हरी की वर्तमान आयु, हरी की वर्तमान आयु क्या हो जाएगी, अब अपन ने उस संख्या को एक्स मान लिया जिससे ये दोनों मतलब गुणा होंगे, उस संख्या को एक्स मान लिया, तो हरी की वर्तमान का आयु क्या हो जाएगी पांच एक्स। देखो भैया हरी पहले लिखा हुआ है, पांच पहले लिखा हुआ है, तो हरी पांच मतलब हरी का पांच है और हैरी का सात है, ठीक है। क्रम का भी ध्यान रखना, इधर उधर मत जाना, जो पहले लिखा हुआ है उसका पहले वाला ही है और जो बाद में लिखा हुआ है उसका बाद वाला संख्या है। हरी की वर्तमान का क्या आयु क्या हो जाएगी, पांच इंटू जो अपन ने संख्या मानी वो, माना कि ये एक्स से इंटू हो रहे हैं, एक्स से इंटू होके वर्तमान आयु बनेगी, तो हैरी की वर्तमान आयु क्या हो जाएगी, अब जो संख्या पांच से इंटू होगी वही संख्या सात से इंटू होगी, अपन को पता है, तो हैरी की वर्तमान आयु क्या हो जाएगी सात एक्स, ठीक है। तो अपने पास अनुपात क्या आ गया, पांच एक्स बटा सात एक्स, अनुपात बराबर पाँच एक्स बटा सात एक्स, एक्स एक्स कैंसिल हो रहा है, देखो एक्स एक्स कैंसिल हो रहा है, वही पांच बटा सात आना है, ठीक है। कुल मिला के इसमें करते क्या है कि ये जो पांच बटा सात है, मैंने कहा था अनुपात को बटाव में पढ़ सकते हैं, पांच बटा सात लिख सकते हैं पांच अनुपात सात को। अब मैंने कहा था कि अगर है ना अंश और हर में अपन दे रहे हैं तो सेम देना पड़ेगा, तो इसमें क्या कर रहे हैं कि अंश और हर में x को गुणा करने पर, तो अंश में भी x को गुणा किया पांच एक्स हो गया, हर में भी x को गुणा किया सात एक्स हो गया, ये सिस्टम होता है इसका। अब ये x से x cancel भी हो सकता है, x बटा एक्स एक हो जाएगा, पांच बटा सात ही बचना है, ठीक है, पर करेंगे नहीं, पहले तो गुणा किया है फिर कैंसिल कर देंगे, मतलब क्या रहेगा, ठीक है। तो किया है अपन ने कुछ, उसका कुछ मतलब है। अब से चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात तीन अनुपात चार होगा। अब से चार वर्ष बाद, तो आज से चार वर्ष बाद हरि की आयु, आज से चार वर्ष बाद हरि की आयु कितनी हो जाएगी? ऐसे तो इतने प्रश्न कर लिए हैं, अब तो पता ही है पांच एक्स प्लस चार ही होगी ना, चार वर्ष बाद प्लस चार हो जाएगी। आज से चार वर्ष बाद हैरी की आयु, आज से चार वर्ष बाद हैरी की आयु क्या होगी? सात एक्स प्लस चार हो जाएगी। तो अपन को क्या दिया हुआ है अब, अब देखो, अब से चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात, ये उनकी आयु है तो उनकी आयु का अनुपात मतलब पांच एक्स बटा प्लस चार अनुपात सात एक्स प्लस चार, ये अनुपात जो होगा किसके बराबर हो जाएगा? तीन अनुपात चार के बराबर। ये अपना समीकरण बन गया। अब x की वैल्यू निकाल देंगे तो छुट्टी हो जाएगी। हरी की वर्तमान आयु पांच इंटू एक्स, हरी की वर्तमान आयु सात इंटू एक्स, आ जाएगा आंसर। ये स्टेप सबसे मेन होता है। इसकी समीकरण जिसका बन गया उसका प्रश्न हो गया, जिसका समीकरण नहीं बना वो बैठा रहो। तो अब से चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात, तो अब से चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या निकाला अपन ने? पांच एक्स प्लस चार अनुपात सात एक्स प्लस चार बराबर, और फिर क्या तीन अनुपात चार हो जाएगा, तीन अनुपात चार लिख दिया। अब इस अनुपात को अपन बटावा में लिखते हैं, पांच एक्स प्लस चार अनुपात को क्या लिख सकते हैं? बटा सात एक्स प्लस चार बराबर तीन अनुपात चार, तीन बटा चार। अब तो हो गया। अब क्या करना है? वज्रगुणन कर देना है। दोनों तरफ परिमेय संख्याएं दिखाई पड़ रही है, अंश दोनों तरफ दिखाई पड़ रहे हैं, ऐसे लगा दो एरो, दोस्त बना दो, मतलब क्रॉस क्रॉस वालों को दोस्त बना दिया। इस चार किसको लेके जाएगा? पांच एक्स प्लस चार के अपने दोस्त को, और तीन किसको लेके जाएगा? सात एक्स प्लस चार वाले अपने दोस्त को। अब खोल दो, चार को पहले पांच एक्स से करेंगे, चार पंजे बीस एक्स प्लस चार को चार से करेंगे सोलह बराबर सात तो तीन से करेंगे सात चौदह सात ये इक्कीस एक्स प्लस चार तीन को चार से करेंगे बारह। अब ये एक्स वाला तो कह रहा है तो सोलह, मैं तेरे से दोस्ती नहीं करूंगा, मैं तेरे साथ नहीं करूंगा। इक्कीस एक्स कह रहा है, बारह को कह रहा है तू जा, तो इक्कीस एक्स को पहले बीस एक्स को भेज देते हैं। बीस एक्स को दाएं पक्ष में पक्षांतरण करने पर ये सोलह रह गया, बीस एक्स चला गया अपने फ्रेंड के पास, इक्कीस एक्स माइनस बीस एक्स प्लस का था तो इधर गया तो माइनस का हो गया, प्लस बारह।
सोलह बराबर इक्कीस में से बीस गया एक, एक एक्स क्या लिखते हैं, एक्स प्लस बारह। अब ये एक्स कह रहा है बारह, तू भी भाग यहाँ से, तो बारह इधर जाएगा, बारह को बाएं पक्ष में पक्षांतरण करेंगे, प्लस चाहे माइनस में चला जाएगा, बराबर एक्स, सोलह माइनस बारह क्या हो जाएगा चार, एक्स बराबर क्या आ गया चार, एक्स बराबर चार आ गया। अब हरी की वर्तमान आयु, हैरी की वर्तमान आयु पूछिए अपन को, तो हरी की वर्तमान आयु, हरी की वर्तमान आयु कितनी थी, ऐसे अब तो इतने प्रश्न कर चुके, अब तो पता ही है, उसको कर देंगे इंटू। हरी की वर्तमान आयु पांच एक्स थी, तो पांच एक्स मतलब पांच इंटू चार थी। हरी की वर्तमान आयु बीस वर्ष थी, हर, हरी जो है बीस साल का है। और हैरी की वर्तमान आयु, हैरी की वर्तमान आयु बराबर सात एक्स थी क्या, हम्म सात एक्स थी, ऊपर देख लो तो सात एक्स लिखा हुआ है, ठीक है, मानी थी हैरी की वर्तमान आयु सात एक्स बराबर सात इंटू चार बराबर सात चौके अट्ठाईस वर्ष। ठीक है, I hope सबको समझ में आ गया है प्रश्न। क्या किया, हरी की वर्तमान आयु पांच एक्स मान, पांच अनुपात सात था तो हरी की वर्तमान आयु पांच एक्स मान ली, हैरी की वर्तमान आयु सात एक्स मान ली। चार वर्ष बाद हरी की पांच एक्स प्लस चार हो गई, चार वर्ष बाद हैरी की सात एक्स प्लस चार हो गई। उनका जो अनुपात था वो तीन अनुपात चार दिया हुआ था, तो उसको बराबर लिख दिया तीन अनुपात चार के, बराबर को चेंज कर दिया बटावा में, फिर कर दिया उनका वज्र गुणन, मतलब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन इंग्लिश में बोलते हैं, और फिर उनको दोस्त बना दिया, चार को पांच एक्स प्लस चार के साथ भेज दिया, तीन को सात एक्स प्लस चार के साथ भेज दिया, कोष्टक को कर दिया ओपन, कोष्टक को ओपन कर दिया, ये आ गया, इधर उधर सब भेज दिया जहां भेजना था उनको, एक्स बराबर चार आ गया। हरी की वर्तमान आयु पांच एक्स थी तो पांच इंटू चार बीस साल हो गई, और हैरी की वर्तमान आयु सात एक्स थी तो सात इंटू चार अट्ठाईस वर्ष हो गई। अब करेंगे सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न थोड़ा सा परिमेय संख्या पर है। सातवां प्रश्न नहीं उतारेंगे यार, खुद ही उतार लो, देखो दिखा देती हूँ। एक परिमेय संख्या का हर उसके अंश से आठ अधिक है, उतार ही देती हूँ। एक, सब उतारो, प्रश्न उतारना है। एक फटाफट उतारेंगे। परिमेय संख्या का हर उसके अंश से आठ अधिक है, उसके अंश से आठ अधिक है। यदि अंश में सत्रह जोड़ दिया जाए, यदि अंश में सत्रह जोड़ दिया जाए तथा हर में से एक घटा दिया जाए, तथा हर में से एक घटा दिया जाए तो तीन बटा दो प्राप्त होता है, तीन बटा दो प्राप्त होता है।
वह परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। अब इसमें क्या कॉन्सेप्ट है कि इसमें जिसको परिमेय संख्या का पता है ना, वो तो कर जाएगा क्वेश्चन, जिसको नहीं पता वो नहीं कर पाएगा। ये परिमेय संख्या वगैरह ज्ञात करनी है, आंसर लिखेंगे। अब क्या करेंगे, पहले परिमेय संख्या देखेंगे क्या होगा। तो एक परिमेय संख्या का हर उसके अंश से आठ अधिक है, हर जो है ना वो उसके अंश से आठ अधिक है, तो अंश को है ना x मान लेते हैं। माना कि परिमेय संख्या का x आठ है, माना कि परिमेय संख्या का अंश बराबर आठ, नहीं x आठ कैसे हो गया, माना कि परिमेय संख्या का है, वो जो अंश है मतलब परिमेय संख्या का वो क्या है, x है, और फिर क्या है कि हर जो है उसके अंश से आठ अधिक है, तो हर क्या हो गया, परिमेय संख्या का हर बराबर अंश प्लस आठ, अंश से आठ अधिक है मतलब अंश प्लस आठ, अंश क्या है x है, तो क्या हो गया हर x plus आठ। आ गया सबको समझ में कि क्या दिया हुआ है कि हर जो है अंश से आठ अधिक है, तो हर क्या हो जाएगा अंश प्लस आठ, अंश को x मान लिया तो हर क्या हो जाएगा x plus आठ, ठीक है x plus आठ हो गया। यदि अंश में सत्रह जोड़ दिया, पहले परिमेय संख्या बनाते हैं, तो परिमेय संख्या क्या होती है, परिमेय संख्या बराबर अंश बटा हर, ये तो सब सबको पता है, पिछली क्लास में पढ़ा है, सेवंथ में पढ़ा है शायद, हाँ सेवंथ में। अंश बराबर अंश बटा हर, तो अंश क्या होता है, अंश को क्या मानना है x बटा हर को क्या मानना है x plus आठ, तो परिमेय संख्या क्या हो गई x but x बटा x plus आठ। अब क्या दिया हुआ है कि अब समीकरण बनने जा रहा है, देखो ध्यान से, यदि अंश में सत्रह जोड़ दिया जाए, अंश में सत्रह जोड़ दिया जाए, अंश क्या होता है ऊपर वाला, तो अंश में जोड़ दिया सत्रह बटा हर में से एक घटा दिया जाए, तो हर क्या है x plus आठ, तो उसमें से घटा दिया जाए क्या, एक घटा दिया जाए, तो जो संख्या होती है वो तीन बटा दो प्राप्त होती है, तो बराबर क्या हो जाएगा, मतलब ये जो प्राप्त हो जाएगी वो तीन बटा दो प्राप्त हो जाएगी। आ गया सबको समझ में, जो अंश था उसमें सत्रह जोड़ दिया, हर में से एक घटा दिया, तीन बटा दो आ गया। अब क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे इसको, x plus सत्रह, इसको नीचे वाले को तो अपन मतलब थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर सकते हैं, x plus आठ में से गया सात बराबर तीन बटा दो। अब क्या करेंगे, अब तो वज्र गुणन कर देंगे, इसको इसके साथ, इसको इसके साथ, दो को कौन ले जाएगा, x plus सत्रह ले जाएगा, और तीन को कौन ले जाएगा, x plus सात ले जाएगा। कोष्टक को खोल देंगे, दो इंटू एक्स दो एक्स प्लस सत्रह दूनी चौंतीस बराबर तीन इंटू एक्स तीन एक्स प्लस सात चौदह सात इक्कीस। अब अब दो एक्स बोलेगा तू इधर से जा, मैं नहीं रखूंगा तेरे को, तो चौंतीस चला जाएगा उधर, दो एक्स बराबर तीन एक्स प्लस इक्कीस माइनस चौंतीस, प्लस में था माइनस में चला गया, दो एक्स बराबर तीन एक्स प्लस चौंतीस में से इक्कीस गए, हमेशा घटेगी तो बड़ी संख्या में छोटी संख्या, चार में से एक गया तीन और तीन में से दो गया एक, ये बड़ी संख्या किसकी है, माइनस की है, माइनस का तेरह। अब इस ये तीन एक्स उधर जाएगा, दो एक्स माइनस तीन एक्स प्लस में था, इधर जाएगा माइनस में जाएगा तो माइनस तेरह बच रहा है इधर, प्लस माइनस माइनस हो गया। दो एक्स में से तीन एक्स, दो में से तीन गया एक, एक किसका, बड़ी संख्या किसकी है, माइनस की, माइनस एक्स बराबर माइनस तेरह, माइनस दोनों से काट दिया, एक्स बराबर तेरह बच गए, एक्स बराबर क्या आ गया तेरह। अब ये अपन को पूछा क्या था, एक्स नहीं पूछा है अपन को, अब परिमेय संख्या पूछी है, तो परिमेय संख्या अपने पास क्या थी, परिमेय संख्या बराबर एक्स बटा एक्स प्लस आठ थी परिमेय संख्या, तो क्या हो जाएगी, एक्स क्या है तेरह बटा तेरह प्लस आठ, तेरह बटा तेरह आठ इक्कीस, तेरह बटा इक्कीस हो जाएगी परिमेय संख्या। वापस देख लो एक बार, परिमेय संख्या का अंश था उसको x मान लिया, हर अंश से आठ ज्यादा था तो x plus आठ हो गया, परिमेय संख्या अंश बटा हर होती है तो x upon x plus आठ हो गई। अब क्या दिया हुआ था कि अगर अंश में सत्रह जोड़े और हर में ए से एक घटा देवें तो जो x में था वो सत्रह जोड़ दिया, अंश में सत्रह जोड़ दिया और x plus आठ जो हर था उसमें से एक घटा दिया तो तीन बटा दो ये प्राप्त हो गया, तो बराबर का जो निशान है वो लगा दिया। आठ में से एक सात लिख दिया, फिर वज्र गुणन कर दिया, दो एक्स प्लस सत्रह को ले गया, तीन एक्स प्लस सात को ले गया, कोष्टक खोल दिया, ये आ गया, इधर उधर भेज दिया। अब ये जो भेजते हैं ना अपन पक्षांतरण करते हैं ना, उसमें एक चीज ध्यान रखनी चाहिए, जैसे ये तीन एक्स बड़ा है ना तो ये दो एक्स को बड़े वाले की साइड भेजो। जैसे अपन ने अभी क्या किया, दो एक्स को तीन एक्स की साइड भेजा तो ये दोनों माइनस में आगे काट कैंसिल करना पड़ा, मतलब नहीं रहा। तो अपन अगर तीन एक्स को मतलब दो एक्स को तीन एक्स की तरफ भेज दे तो तीन एक्स माइनस दो एक्स एक्स हो जाता, और इस चौंतीस को इक्कीस को इस चौंतीस की तरफ भेज दे तो चौंतीस माइनस इक्कीस क्या हो जाता, आ, क्या हो जाता, चौंतीस माइनस इक्कीस तेरह हो जाता, तेरह हो जाता। तो ये दोनों प्लस के ही आ जाते, माइनस काटना नहीं पड़ता, दोनों सही है, किधर भी भेज दो किसी को भी कोई फर्क नहीं पड़ना, आंसर वही आना है, पर वो सिंपल रहता, ठीक है। तो दोनों प्लस के आ जाते हैं, पर अपन को ध्यान क्या रखना है, अब आ, ऐसा हो जाए कि ये जो संख्या है इससे छोटी आ जाए, इक्कीस बीस आ जाए, मान लो बीस आ जाए तो और आप इसको इधर भेज दो तो इक्कीस माइनस बीस तो वन हो जाए और तीन दो एक्स माइनस तीन एक्स माइनस एक्स हो जाए, ऐसा नहीं करना, एक्स का ध्यान रखना है, एक्स जो है ना वो प्लस में आ जाए बस अपना। ये जैसे x plus में कब आएगा, तभी दो एक्स तीन एक्स की साइड जाएगा, तीन एक्स माइनस दो एक्स आ जाएगा, ये ये कुछ भी आए आंसर प्लस माइनस दोनों में आ सकता है, पर x अपना पॉजिटिव आ जाए ऐसा, ठीक है। तो अपने क्या किया, एक्स तेरह आ गया, परिमेय संख्या x बटा एक्स प्लस आठ थी तो तेरह बटा तेरह प्लस आठ तेरह बटा इक्कीस हो गई, ठीक है। तो आज अपन ने क्या किया, आज अपने प्रश्नावली जो दो थी उसको फिनिश कर दिया, खत्म कर दिया। अब अपन क्या करेंगे, प्रश्नावली तीन चतुर्भुजों को समझना, ये स्टार्ट करेंगे अगले वीडियो से। तो आज का वीडियो यहीं खत्म होता है।